नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ अमित शर्मा और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं TV24 के आउटपुट हेड कृष्ण कुमार सिकंदर जी। सिकंदर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में। इस कार्यक्रम में हम देश दुनिया की उन खबरों पर चर्चा करते हैं जो सुर्खियों में रहती हैं। तो चलिए इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहली खबर हमारी ऐसी है कि राजनीतिक पार्टियों ने 2024 के आम चुनाव के लिए रणनीतियां बनानी शुरू कर दी हैं। पिछले दो आम चुनावों में भाजपा को मिली जबरदस्त सफलता का रथ रोकने के लिए कई स्तर पर प्रयास जारी है। भारतीय राजनीति में सत्ता के विरुद्ध विपक्ष की एकजुटता का प्रयास नई बात है। कभी कांग्रेस के विरुद्ध एक होने वाला विपक्ष अब भाजपा के लिए संयुक्त प्रयास कर रहा है। इस समय भाजपा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुनौती देने का झंडा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार उठाए हुए हैं। 40 दिनों के भीतर नीतीश दूसरी बार कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी से मिले। मुद्दा था 2024 में मोदी सरकार के खिलाफ बनने वाले मोर्चे का स्ट्रक्चर। खड़गे और राहुल के साथ नीतीश कुमार ने करीब एक घंटे से अधिक समय तक इस पर बात की। मोदी विरोधी मोर्चा बनाने के लिए नीतीश पिछले 10 महीनों से पूरे देश में सक्रिय हैं और अब तक Congress, NCP, Shiv Sena, UT, JM, Trinamool, Sapa, AIUDF, AAP, INLD और सीपीएम के प्रमुखों से मिल चुके हैं। नीतीश और खड़गे के बीच मुलाकात के बाद सियासी गलियारों में तीन सवाल सबसे ज्यादा पूछे जा रहे हैं। पहला, गठबंधन का आधिकारिक ऐलान कब होगा? दूसरा, गठबंधन का स्ट्रक्चर क्या होगा? और तीसरा, गठबंधन में सीटों का बंटवारा किस फॉर्मूले के तहत तय होगा? सिकंदर जी, जब से बिहार में बीजेपी से गठबंधन तोड़कर नीतीश कुमार ने सरकार बनाई है, तब से हम देख रहे हैं कि लगातार वो विपक्षी दलों को एकजुट करने में लगे हुए हैं। कई बार उनके दिल्ली दौरे हो चुके हैं, लेकिन 2024 की रूपरेखा तैयार करने के लिए क्या जो कर्नाटक का अभी चुनाव हुआ है जिसे कांग्रेस ने फतेह किया है, ये नीतीश कुमार के लिए भी बहुत उपयोगी साबित हो सकता है? और क्या अब पीएम मोदी इतना बड़ा चेहरा हो चुके हैं देश की राजनीति का कि कोई एक विपक्षी दल उनसे मुकाबला करने में खुद को असहाय पा रहा है?
विपक्ष जब भी कमज़ोर हुआ है और टुकड़ों में बटा है, कोई ना कोई दूसरी राजनीतिक पार्टियां सत्ता में रही हैं। कांग्रेस पहले सत्ता का केंद्र थी, बाद उस समय जो है लोकदल से लेकर जनता पार्टी और कई छोटी छोटी पार्टियां, समाजवादी पार्टी और समता पार्टी, ये सब पार्टियां लड़ती रहीं और कांग्रेस के खिलाफ एकजुट होती रहीं। ये चुनाव पहली बार ऐसा है कि विपक्षी एकता की बात है। इसके पहले भी हुआ था तो गैर कांग्रेसी और गैर भाजपाई एकता की बात होती थी, लेकिन इस बार के चुनाव में खास बात यह है कि गैर भाजपाई ही केवल एक गठबंधन बन रहा है, क्योंकि इसमें कांग्रेस को भी शामिल करने की प्रक्रिया चल रही है।
हालांकि ये अलग बात है कि कांग्रेस के अलावा दूसरे दल भी हैं जो इस गठबंधन में शामिल नहीं होना चाहते हैं, उनके अपने हित हैं, क्षेत्रीय हित उनके हैं। अब बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीड़ा इसलिए उठाया है कि पिछले विधानसभा चुनाव में अगर हम देखें तो बीजेपी और नीतीश कुमार की जदयू ये दोनों गठबंधन करके चुनाव लड़ रहे थे, लेकिन उसी गठबंधन का हिस्सा रहे चिराग पासवान की लोजपा जो है वो अलग राह अलाप रही थी। लोजपा ने जहाँ जहाँ जदयू के कैंडिडेट थे, जहाँ जहाँ नीतीश कुमार के उम्मीदवार थे, वहाँ उन लोगों ने प्रचार किया। नतीजा ये हुआ कि बिहार के अंदर जदयू के विधायकों की संख्या कम हो गई और बीजेपी को अपना पूरा बढ़त मिला। तो नीतीश कुमार का दल छोटा हो गया और एक तरह से बीजेपी के एहसान तले वो चल रहे थे। इसको देखते हुए नीतीश कुमार इस बात को नहीं भुला पाए। राजनीति में शत्रुता और मित्रता होती रहती है, लेकिन शत्रुता को इस तरह से याद किया जाता है। यही कारण था कि नीतीश कुमार पहले भाजपा से अलग हो गए और बाद में चिराग पासवान, उनका मानना है कि चिराग पासवान ने जो कुछ भी किया वो भाजपा के इशारे पर किया। इसीलिए नीतीश कुमार अब भाजपा को निशाने पर लेकर सारे दलों को संगठित करने पर लगे हुए हैं। अब सवाल यह है कि हर बार, पहली बार मोर्चा बिहार में क्यों बन रहा है?
हम्म।
पहले आज तक जितने भी मोर्चे बने हैं वो सब के सब बने हैं दिल्ली में, उनकी मीटिंग दिल्ली में होती रही है, लेकिन पहली बार ये मोर्चा बिहार से शुरू होता है, क्योंकि लोकनायक जयप्रकाश नारायण का आंदोलन जब हुआ था तो सत्ता परिवर्तन की जो लहर चली थी वो बिहार से चली थी और नीतीश कुमार इस बात को जानते हैं और बाकी जो पुराने दिग्गज नेता हैं वो भी जानते हैं कि दिल्ली में कितनी भी मीटिंग हो जाए बाद में वो मामला उतना बन नहीं पाता है जैसा वो चाहते हैं।
जी।
तो इसकी दो वजह है मुख्य रूप से मानी जा रही है। पहला है कि पिछले नौ साल में दिल्ली में जो जितने भी गठबंधन की कवायद हुई है वो सब फ्लॉप हो गई। सोनिया के आवास पर कई बार विपक्षी दल के नेता इकट्ठा हुए बैठे, मोदी सरकार के खिलाफ एकजुट हुए, लेकिन वो बैठक केवल फोटो शूट बन गया। अभी कर्नाटक चुनाव के बाद जब यहाँ मुख्यमंत्री को शपथ लेना था, ये भी फोटो शूट का काम हुआ, लेकिन गठबंधन को अंतिम रूप नहीं मिल सका।
जी।
इसके उलट बिहार में विपक्षी गठबंधन बनने के बाद अभी महागठबंधन वहाँ जो बना, एक बड़ा प्रयोग सफल रहा पिछले विधानसभा एक चुनाव में, जब नीतीश कुमार पलटी मारकर भाजपा के साथ मिले थे तो सफल रहा। साल 2015 में नीतीश कुमार ने जदयू को और आरजेडी और कांग्रेस को मिलाकर महागठबंधन तैयार किया था। ये सबसे सफल गठबंधन रहा और यही कारण है कि 2024 के लिए नीतीश कुमार इस तरह के गठबंधन को लगाए।
जी।
दूसरा जो दिल्ली में के बजाय बिहार को केंद्र बनाने के पीछे कारण है कि तृणमूल और सपा जैसी पार्टियां कांग्रेस की अगुवाई वाले गठबंधन में नहीं रहना चाहती हैं।
और इन दोनों पार्टियों ने नीतीश कुमार से मीटिंग में जो है वो दिल्ली के बजाय बिहार में रखने का आग्रह किया है।
हम्म।
तो इस तरह से उसकी अध्यक्षता कौन करेगा? अध्यक्षता नीतीश कुमार करेंगे। तो ये जो है एक विपक्षी एकता का मंत्र और सूत्र बिहार से चला है, इसलिए बिहार में इसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि विपक्षी एकता में नीतीश कुमार का रोल क्या रहेगा, संभावित जो मोर्चा बनेगा।
जी।
तो इसका जवाब जो है हाल के जो बयान आए हैं नीतीश कुमार के कि अब तक वो Congress, NCP, Shiv Sena, UT, JM, Trinamool, Sapa, UDF और आप, इनेलो और सीपीएम के प्रमुख से वो मिले हैं।
हम्म।
नीतीश ने सभी नेताओं को गठबंधन की रूपरेखा के बारे में बताकर उनसे सहमति लेते दिखे। इसके अलावा नेताओं से मुलाकात के बाद उनके साथ जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया, ताकि ये दिखाने की कोशिश की जाए कि जो गठबंधन का स्वरूप तैयार हुआ है उसके लिए ये इनकी सहमति मिल चुकी है।
जी।
ऐसे में नीतीश कुमार आगे की रणनीति तैयार करने के लिए उनको संयोजक का पद मिल सकता है। उन्नीस सौ अंठानवे में, में जब एनडीए बना था तो उस वक्त जदयू के ओर से जॉर्ज फर्नांडिस जो है एनडीए के संयोजक हुआ करते थे।
जी।
संभावित है कि एक चेयरपर्सन, एक संयोजक और कुछ पदाधिकारी इसमें बनाए जाएंगे, तो नीतीश कुमार की भूमिका उसमें होगी। संयोजक का पद चूंकि सबसे प्रभावशाली होता है, फैसला लेने वाला होगा वो पद, पदाधिकारियों की सूची उसमें तैयार करना है, पार्टी के प्रतिनिधि उसमें शामिल होंगे। चेयरपर्सन का पद खुद सोनिया गांधी हो सकता है संभालें, या शरद पवार हो सकता है, या मल्लिकार्जुन खड़गे हो सकता है, लेकिन सबसे बड़ा पद जो है वो नीतीश कुमार को मिलेगा। अब सवाल यह है कि इस गठबंधन में शामिल कौन-कौन होगा, सबसे बड़ा सवाल है।
जी।
इसको लेकर दो तरह के फार्मूले पर अभी नीतीश कुमार काम कर रहे हैं। एक तो चुनाव के बाद का गठबंधन बने, चुनाव के पहले गठबंधन बने, ये दोनों बातों पर विचार किया जा रहा है। अगर चुनाव के बाद वाला गठबंधन बनता है तो सबसे, चुनाव के पहले अगर गठबंधन बनता है तो उसमें कांग्रेस हो सकती है, जदयू हो सकती है, आरजेडी हो सकती है, डीएमके, शिवसेना, यूटी हो सकती है, एनसीपी हो सकती है, लेफ्ट फोर्स हो सकती है, जेएम हो सकती है, एनएलओ हो सकती है, तृणमूल, यूडीएफ, सपा, आरएलडी, इस सब को शामिल करने की हालांकि कवायद चल रही है। हालांकि कुछ पार्टियों में सहमति भी बन गई है, लेकिन कुछ पार्टियों में अभी पेच फंसा हुआ है। अब ये देखना है कि ये कितने गठबंधन इसमें चुनाव से पहले शामिल होते हैं और कितने चुनाव के बाद शामिल होते हैं।
जी।
इस सूची में बीएसपी है, <coughs> बीआरएस है, बीजेडी है, वाईआरएस है, कांग्रेस है, जेडीएस है, ये नाम शामिल है जो चुनाव बाद भी शामिल हो सकते हैं सूची में। तो ये गठबंधन जो है विपक्ष का, ये बहुत ज़बरदस्त मोर्चा तैयार करने की कोशिश है। नीतीश कुमार की अपने का अपना प्रयास है और अगर इन जो वोटों का बंटवारा है इसको बचाने में सफल रहे तो कहीं ना कहीं मोदी सरकार के लिए चुनौती हो सकती है।
हम्म। तो अगर वोटों का बंटवारा बचाने में सफल रहे तो मोदी सरकार के लिए चुनौती हो सकती है, लेकिन फिलहाल देखना होगा कि मोदी सरकार इस विपक्षी एकता के खिलाफ क्या रणनीति तैयार करती है। बहरहाल बढ़ते हैं आगे और बात करेंगे khabarokikhabar में दूसरी खबर की। chhattisgarh से खबर है, जहां विधानसभा चुनाव से पहले अप्रत्याशित रूप से भाजपा के बाद कांग्रेस के एजेंडे में भी भगवान श्री राम की एंट्री हो चुकी है। अब तक कांग्रेस चुनाव में राम के नाम का इस्तेमाल करने का आरोप भाजपा पर लगाती रही है, लेकिन हाल के सालों में प्रदेश की कांग्रेस सरकार पहले राम वनगमन पथ के विस्तार की योजना लेकर आई। इसके बाद सरकार ने रायपुर के चंदखुरी में माता कौशल्या के जन्मस्थान के जीर्णोद्धार और सौंदर्यीकरण के अलावा प्रभु श्री राम की विशालकाय मूर्ति की स्थापना करवाई। प्रदेश सरकार ने इसका प्रचार प्रसार करते हुए खुद को असली राम भक्त बताने के साथ ही भाजपा पर राम को बदनाम करने का आरोप लगाया था। तब यह माना जा रहा था कि सरकार प्रदेश की धरोहर और संस्कृति की रक्षा करना चाहती है, लेकिन चुनाव की तैयारियों के बीच पूरे प्रदेश में सरकार ने रामायण मंडली प्रतियोगिता शुरू कर दी। ब्लॉक स्तर से लेकर प्रदेश स्तर तक होने वाली इस प्रतियोगिता ने साफ कर दिया है, आगामी विधानसभा चुनाव में एक मुद्दा मेरे राम और तेरे राम के बीच भी होगा। सिकंदर जी, अक्सर ऐसा माना जाता है कि भारतीय जनता पार्टी हिंदुओं की हितैषी पार्टी है और ये आरोप कांग्रेस के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी हमेशा से देश भर में लगाती है कि एक विशेष संप्रदाय की तरफ पार्टी का झुकाव है। लेकिन जिस तरह से प्रदेश की भूपेश बघेल सरकार काम कर रही है, उनकी एक अलग रणनीति नजर आ रही है और इसे सॉफ्ट हिंदुत्व का नाम दिया गया है। अब जगह-जगह रामायण मंडली प्रतियोगिताएं आयोजित की जा रही है। क्या इस चुनाव में अब जो राम नाम है वो भी एक बड़ा मुद्दा बनकर गूंजेगा chhattisgarh की राजनीति में भी?
अभी जो मेरे राम और तेरे राम की जो कहानी है, इसमें कांग्रेस भी शामिल हो गई है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
जी। जी।
देश की राजनीति में 2014 के बाद से बड़ा परिवर्तन आया है, क्योंकि वोटों का जो ध्रुवीकरण है वो जातीय आधार पर कम और धार्मिक आधार पर ज़्यादा होने लगा है और इसका फ़ायदा बीजेपी ने उठाया, क्योंकि बीजेपी हमेशा कांग्रेस सहित जितने भी विपक्षी दल हैं, खास करके जो अपने आप को सेकुलर होने का दावा करते हैं, उन सब के सब जो है को बीजेपी उन पर तुष्टीकरण का आरोप लगाती रही है कि ये खास मुस्लिम समुदाय के लिए ही अब काम करते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
कई बार ऐसा देखने में भी सामने आया। पिछले चुनाव में याद है मुझे कि राजीव गांधी को इस मुकाबले के लिए, हिंदुत्व के मुकाबले के लिए कोट पर जनेऊ पहनना पड़ा था। तो हिंदुत्व जो है एक बड़ा एजेंडा, एक बड़ा मुद्दा बन गया है। बीच में इस तरह की छवि बन गई, कांग्रेस के कई बड़े नेता इस पर सवाल खड़े करने लगे कि कांग्रेस जो है हिंदू विरोधी गतिविधियों में क्यों शामिल है, क्यों उससे हिंदू कटते जा रहे हैं।
हम्म। जी।
तो जाहिर सी बात है भूपेश बघेल जी एक अच्छे राजनेता हैं और चरित्र को समझते हैं, जनता के स्वभाव को समझते हैं। उन्हें भी पता है कि आगामी चुनाव में राम प्रमुख आधार हो सकते हैं और राम सबके हैं। अगर जब जब बच्चा जन्म लेता है तब भी राम राम कहा जाता है, हम किसी से मिलते हैं तो भी राम राम कहते हैं, और जब आदमी अंतिम लोक को जाता है तब भी राम नाम सत्य होता है।
जी।
तो राम सबके हैं, वो मेरे राम तेरे राम हो सकते हैं, वो राजनीति में मेरे राम तेरे राम चलते हैं।
जी।
तो जिस प्रकार से राजनीति चल रही है, ये निश्चित रूप से मुझे लगता है कि कांग्रेस पार्टी ने बीजेपी से राम को छीनने के लिए या राम का मुद्दा अपने नाम करने के लिए इस तरह की रणनीति का आ, अपना काम शुरू किया है रणनीति पर।
हम्म।
और यही कारण है कि दूसरी बात यह भी है कि कांग्रेस चाहती है कि चुनाव से पहले राम का जो इस्तेमाल है वो बीजेपी केवल अपने लिए ना कर सके, हम भी यह साबित कर सकें कि मेरे भी राम उतने ही हैं, मेरे भी आराध्य उतने ही हैं।
हम्म। जी।
तो आने वाला जो चुनाव है ये राम के नाम पर नहीं लड़ा जाएगा भले ही, लेकिन राम इसमें प्रमुख रहेंगे, हर हालत में प्रमुख रहेंगे और केंद्र बिंदु रहेंगे। बीजेपी उनको बताएगी, बार बार याद दिलाएगी कि ये वो लोग हैं जो राम का अस्तित्व नहीं स्वीकार करते थे, ये वो लोग हैं जो जीवन भर अयोध्या में राम मंदिर का विरोध करते रहे।
हम्म।
इसके लिए बीजेपी तर्क देगी कि उनके वकील जो हैं कपिल सिब्बल, वो हमेशा जो है राम मंदिर के खिलाफ लड़े। दूसरी तरफ कांग्रेस बताएगी कि उन्होंने राम के लिए बीजेपी की पंद्रह साल सरकार थी, कौशल्या के मात जो जन्मभूमि है उसका विकास नहीं हुआ चंदखुरी का।
हम्म।
हो सकता है कि ये भी आरोप कांग्रेस लगाए कि एक राम मंदिर वहाँ बगल में बना है, अभी हाल में ही रमेश बैस के परिवार की वो संपत्ति है जिस पर बहुत दिनों तक ताला लगा रहा, हाईकोर्ट में मामला चलता रहा।
जी।
बीजेपी कांग्रेस इस मुद्दे को भी उठा सकती है कि रमेश बैस तो भाजपा के थे, फिर उस मंदिर में ताला क्यों लगा रहा, हालांकि उनका पारिवारिक विवाद था।
हम्म। जी।
उसके बाद जिस प्रकार से विशाल काय मूर्ति राम की लगाई गई वहाँ पर चंदखुरी में, राम वनगमन पथ के लिए सरकार काम कर रही है, अच्छी बात है, इससे कम से कम हमारी धरोहर, हमारी संस्कृति बचेगी, पर्यटक आएंगे, उनके लिए भी अच्छा है। लेकिन ठीक चुनाव से पहले रामायण का एक काल होता है, एक समय होता है। हमारे यहाँ रामनवमी के आसपास में या चैत्र नौ, ये दुर्गा अष्टमी के पहले रामचरितमानस या रामायण की जो आयो, के आयोजन जो है वो किए जाते हैं। ये पहला मौका है कि बेमौसम बरसात हो रही है।
हम्म।
राम कीर्तन मंडली या भजन मंडली का जो प्रतियोगिता का आयोजन है ये असमय है, इसलिए इस पर सवाल खड़े होने लगे हैं या इसलिए इस पर लोगों का ध्यान जा रहा है कि ये समय तो नहीं था राम को याद करने का या इस तरह के आयोजन का।
जी। हम्म।
तो जाहिर सी बात है कि अगर चुनाव में करते तो हो सकता है कि आचार संहिता का मामला आ सकता था, हो सकता है आरोप लगता कि चुनाव, तो चुनाव से पहले राम की भूमिका अपने पक्ष में करने का यह प्रयास है।
जी। हम्म।
बीजेपी उसमें कहाँ तक काउंटर करेगी ये बीजेपी बता सकती है।
बिल्कुल, लेकिन जिस तरह से chhattisgarh सरकार लगातार काम कर रही है सिकंदर जी, और हमने ये भी देखा है कि राम वन गमन पथ का निर्माण जिसे लेकर के देश भर में chhattisgarh ने बहुत सुर्खियां बटोरी है, तो क्या सिर्फ राम भरोसे ही चुनाव में उतरना भूपेश सरकार के लिए काफी होगा या फिर बीजेपी इसका काउंटर भी कर सकती है?
सरकार की पहल पर हम सवाल नहीं खड़ा कर सकते, हम मनसा पे नहीं हो।
जी बिल्कुल।
हो सकता है कि chhattisgarh की राजधानी के अंदर चंद्रखुरी में माता कौशल्या का जो जन्म स्थान है उसका विकास होना चाहिए, पर्यटन की दृष्टि से होना चाहिए, क्योंकि पर्यटन एक बड़ा उद्योग है।
जी। हम्म। जी। जी।
अगर मुख्यमंत्री की ये सकारात्मक दृष्टि है तो ये बहुत अच्छी बात है।
हम्म।
और राम के ननिहाल में राम की मूर्ति, ये भी स्वागत योग्य कदम है।
जी।
दूसरी बात है, Madhya Pradesh में भी राम वनगमन पथ को लेकर लगातार काम चल रहा है और chhattisgarh में भी ये काम चल रहा है, क्योंकि ये दंडकारण्य वगैरह जो इलाका है जहाँ से राम गुजरे और इधर से कर्नाटक होते हुए किष्किंधा जो मौजूदा कर्नाटक है वहाँ गए, तो जाहिर सी बात है कि chhattisgarh में राम की स्मृतियाँ हैं, उसको संजोने की ज़रूरत है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
सरकार अगर इसे संजोने का काम कर रही है, उसे पर्यटन के रूप में विकसित करने का काम कर रही है, तो ये तो अच्छी बात है सरकार के राजस्व के लिए भी, राज्य की तरक्की के लिए भी और लोगों के विकास के लिए भी अच्छी बात है। बीजेपी अब इसको राजनीतिक रूप से अगर ले जाना चाहती है तो बीजेपी को इसका काउंटर करना पड़ेगा और अपने लिए भी कोई नया रास्ता उनको खोजना पड़ेगा। फिर इस सवाल का भी जवाब देना पड़ेगा कि पंद्रह साल की जब से उनकी सरकार थी तो राम वन गमन पथ पर उन्होंने विचार क्यों नहीं किए, राम की स्मृति को उन्होंने क्यों नहीं संयोजा और राम के माता के घर को क्यों नहीं संवारने का काम किया।
हम्म। जी। जी बिल्कुल, तो सवाल इस पर भी उठेंगे। बहरहाल आज हमने दो अहम खबरों पर बात की, विपक्षी एकता की क्या ताकत है हो सकती है और 2024 के चुनाव में और मोदी सरकार किस तरह से इस पर पलटवार करेगी। दूसरी खबर जो chhattisgarh विधानसभा चुनाव से जुड़ी हुई थी, जिसमें मेरे राम और तेरे राम के बीच जो एक मुद्दा है वो एक चुनाव में शामिल हो सकता है, इसकी संभावना है। बहुत बहुत धन्यवाद सिकंदर जी इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए और दर्शकों को इन दोनों ही विषयों पर विस्तार से जानकारी देने के लिए। इसी के साथ khabarokikhabar में फिलहाल इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।